देखी कितना अच्छा लग रहा है ये नाश्टा, बहुत ही तेस्टी बनता है और ये क्विक नाश्टा है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, शेजवान पनीर कुल्चा, पनीर कुल्चा बनानी के लिए सबसे पहले एक फ्राइपन में 1 टेबल स्पून बटर डालेंगे, मक्षन डालने के साथ इसमें डाल देंगे 1 टेबल महीन कटी हुई प्याज, ये तीन कुल्चों के हिसाब से फिलिंग बना रही हूँ, प्याज को करीब 30 सेकिंड के लिए सौटे करेंगे, एक वर ट्रांस्पिरेंट करना है, लाल नहीं करना है प्याज को, अब फ्राइप मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे 1 टीजपून महीन कटी हुई हरी मिल्च, अगर आप हरी मिल्च नहीं खाते तो आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, मिक्स कर देंगे, अब इसमें डालेंगे 1 फोर्थ कप के करीब महीन कटा हुई टमाटर, सबी चीजों को बहुत ज्यादा मोटा मोटा ना काटें, 1 फोर्थ कप शिम्ला मिल्च, और 1 फोर्थ कप कॉर्ण, यह फ्रोजन कॉर्ण है, अगर आप फ्रोजन कॉर्ण की रेसिपी देखना चाहते हैं, तो उपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, सभी चीजों को अच्छी तरीक भी बना सकते हैं, इस फिलिंग से, बहुत टेस्टी बनता है, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के अनुसार, मैंने 1-4 टीस्पून के करीब नमक डाला है इसमें, और 2 टीस्पून शेजवन सॉंस डालेंगे, आप शेजवन सॉंस की कॉंटिटी थोड़ी सी ज्यादा भी कर सकते हैं, और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, और बिल्कुल बजार जैसे आपको कलर देना है इसमें, कब इसमें थोड़ा सा ओरिंज रेड कलर रोल डाल दें, सॉंस को मिक्स करने के बाद इसमें डाल यह ग्रेट के हुआ हाफ कप पनीर है पनीर को भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे क्योंकि सॉंस्टले की कुल्चा है तो सभी चीज में नमक होता है तो नमक थोड़ा सा हलका ही डलेगा और इस पर टमाटो केचप भी लगेगी तो इसके लिए नमक को बहुत हलका सा डाले क क्योंकि इसमें थोड़ा सा भी नमक जादा हो जाएगा तो इसका टेस्ट खराब हो जाएगा सभी चीजों को मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे हाफ टीस्पुन के करी पीजा सीजनिंग अगर आपके पास पीजा सीजनिंग नहीं है आप उसकी जगे पर मिक्सर्प्स या औरेगे नो डाल सकते हैं फिलिंग बन करके तयार हो गई है आप देख सकते हैं कितनी कलरफुल है कितनी टेम्टिंग लग रही है फिलिंग को एक बॉल में कर लेंगे इस तरीके से और ठंडी हो जाने देंगे कुल्ची के उपर जो सांस को स्प्रेट करना है तो उसके यह मैंने लिया है मियोनी और टमाटो केचप दोनों को बिल्कुल बराबर क्वांटिटी में लिया है और दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अगर आपको थोड़ा सा ओट चटपटा बनाना है तो आप इसमें शेजवान सोंस मिला सकते हैं और अगर आपको यह हाफ कप के करीब चीज है प्रोसेट चीज है पिलिंग को बिल्कुल ठंडा करने के बाद ही इसमें चीज मिलाए नहीं तो अगर गरम-गरम में चीज मिला देते हैं तो वह मेल्ट होने लगती है तो कुल्चे का टेस्ट इतना अच्छा नहीं लगेगा इसलिए आप इसमे मिक्चर लगा लेंगे अब पनीर चीज वाला मिक्चर लगा देंगे और पूरे में पनीर को अच्छी तरीके से लगा देंगे आप देख सकते हैं इस तरीके से अब दूसरा कुल्चा लेकर के पनीर के उपर रख देंगे इस तरीके से आप चाहे तो मखन में भी सेख सकते और चाहें आप गार्लिक बटर में सेख सकते हैं, तो जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो आप उसमें इसको सेख लें, मैं गार्लिक बटर में सेख रही हूँ, मैंने बटर में थोड़ा सा गार्लिक और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दी थी, उससे कुल्चे को सेख रही हू उसमें आप इसको सेख सकते हैं तो जिदर की तरफ मक्षण लगाया है उसको नीचे की तरफ करके इस तरीके से कुल्चे को रख देंगे पैन के उपर और दूसरी तरफ भी हलका सा बटर लगा देंगे इस तरीके से और कैस को medium to slow heat पर रखेंगे जिससे की कुल्चा अच्छी तरीके से सिख सके और जो अंदर चीज है वो हल्की सी melt हो सके आप चाहें तो इस तरीके से इस पैचला से हल्का सा दबा दबा करके सेख लें और हम चाहें तो真的 यूशने के बड़े लें प्लेट को कुल्चे के ऊपर रखें कोई भी भारी चीज़ को प्लेट के उपर रखें जिससे की और वो सार दबेगा एक सार दबने से पूरे में एक बराबर सिखेगा कहीं पर जादा और कहीं पर कम नहीं सिखेगा इसको सिखने देंगे करीब एक मिनट के लिए जिसे की चीज भी मेल्ट हो जाएगी और कुल्चा भी अच्छी तरीके से सिख जाएगा और सेम तरीके से जितने भी आपको कुल्चे बनाने हो, फिलिंग करके इसी तरीके से बना लेंगे और आप इसमें मोजरेला चीज डाल सकते हैं, या आप स्लाइस चीज भी रख सकते हैं आपको चीज पसंदू, चीज आपके उपर है कि आपको कितनी रखनी है, कौनसी रखनी है, अब इसको एक बार पलट करके देखने कि कैसा सिखा है दूसरी तरफ, ये देखिए, एक दम एक सार प्लेन हुआ है, अब कुलचे को पलटते हैं, ये देखिए, कितना अची तरीके कुलचे से कुलचा सिखा है, बिल्कुल एक बराबर कुलचा सिखा है, बहुत बढ़िया कुलचा सिखा है, अब दूसरी तरफ भी सेम तरीके से, पलेट रख करके सिखने देंगे कुलचे को, एक मिनट के करीब हो गया है, देखते हैं, दूसरी तरफ सिखा है या नहीं वाव आप देख सकते हैं, दूसरे तरब अच्छी तरीके से सिग गया है, यानि के कुल्चा शिक करके तयार हो गया है, कुल्चे को एक प्लेट में निकाल लेंगे, उतने कुल्चे सिख लेंगे, अब कुल्चे को कट करेंगे, इस तरीके से, देखने में कतना टैंप tinha लग तो आप भी इस कुल्चे को जरूर बना करके देखें दूसरा कुल्चा भी सेम तरीके से सिक रहा है दूसरा कुल्चा भी सिख गया है अब कुल्चे को सर्व करेंगे और इसके साथ आपको सौंस चटनी कुछ भी सर्व करने की जरूरत नहीं है इसमें क्योंकि सभी चीज फिर मिलते एक नई वीडियो के साथ